High school classes के प्यारे से वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। स्टूडेंट, पिछले वीडियो में हमने आपको समकालीन भारत में अध्याय फर्स्ट और अध्याय सेकंड के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिए हैं। इस वीडियो में हम आपको अपवाह और जलवायु से आने वाले सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन 15 मार्च को आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इस वीडियो को आप देख लेते हैं, डेफिनेटली एक भी क्वेश्चन इस वीडियो से बाहर नहीं आएगा अध्याय 3 और 4 से, और आप आसानी से 7 नंबर इस वीडियो के द्वारा कवर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों को साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम चलते हैं अध्याय 8, मतलब कि अपवाह जो है आपका, ठीक है। तो अपवाह से मैं आपको बता दूं केवल 3 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने हैं। 3 अंक का प्रश्न आएगा और उसमें भी एक एक अंक का प्रश्न रहेगा, ठीक है। मतलब आपको इस चैप्टर से दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं पढ़ने हैं। तो चलिए हम शॉर्ट प्रश्न देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, अपवाह तंत्र से आशय किस क्षेत्र के है, ठीक है। अपवाह तंत्र जो शब्द है किस क्षेत्र से है, आपको ये बताना है। तो आपको पता है अपवाह मतलब क्या होता है, नदी तंत्र का अपवाह, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है। 4 ऑप्शन है आपके सामने। तो जो करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है, तो नर्मदा पर आपको टिक करना है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, नमामि देवी नर्मदे किस राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ की गई। तो नमामि देवी नर्मदे आपको पता है मध्य मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ की गई, तो आपको मध्य प्रदेश पर टिक करना है। नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से है, तो आप सबको पता होगा अनूपपुर जिले में अमरकंटक से, ठीक है। तो आपको अमरकंटक लिख देना है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है डियर स्टूडेंट, क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है। तो भ्रंश घाटी से होकर जो नदी बहती है उसमें आपको लिखना है तापी, ठीक है। यहाँ पे आपको तापी नदी लिखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो प्रायद्वीपीय भारत की जो सबसे बड़ी नदी है डियर स्टूडेंट वो है गोदावरी, ठीक है। आपको ऑप्शन नंबर सेकंड पे मैच करना है। अगला प्रश्न है, वूलर झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो जो वूलर झील है डियर स्टूडेंट ये जम्मू कश्मीर पे स्थित है। कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर पे। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी लवणीय जल वाली झील है। तो लवणीय जल वाली झील जो है डियर स्टूडेंट मैंने आपको कई बार बताया सांभर झील है, ठीक है। इलाहाबाद में किन किन नदियों का संगम है, तो इलाहाबाद में किन किन नदियों का संगम है आपको पता है डियर स्टूडेंट, इलाहाबाद में जो है गंगा और यमुना का संगम है, ठीक है। गंगा और यमुना आपको याद करना है। चलते हैं अगले प्रश्नों पे।
अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत की अधिकतर नदियां कहाँ से निकलती हैं? तो इसमें आपको लिखना है पश्चिमी घाट से निकलती हैं। कहाँ से निकलती है डियर स्टूडेंट? पश्चिमी घाट आपको लिखना है, ठीक है, पश्चिमी घाट लिख देना है। अगला प्रश्न है आप लोग के सामने, सुंदरबन डेल्टा ना, डेल्टा का नाम वहाँ पाए जाने वाले किससे लिया गया है? तो वहाँ पे पाए जाने वाले सुंदरी पादप, तो आपको क्या लिखना है डियर स्टूडेंट, यहाँ पे सुंदरी पादप लिखना है। आपको यहाँ पे सुंदरी पादप लिख देना है, ठीक है, सुंदरी लिखने के बाद पादप। अगला है गोदावरी सबसे बड़ी, ठीक है, नदी है, तो आपको लिखना है प्रायद्वीपीय नदी। क्या लिखना है? प्रायद्वीपीय नदी, ठीक है, ये आपको लिख देना है। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, नर्मदा नदी जहाँ तीव्र ढाल से गिरती है वहाँ किसका निर-, निर्माण करती है? तो वहाँ स्टूडेंट आपको लिखना है धुआंधार। क्या लिखना है? धुआंधार जलप्रपात, ठीक है। कहाँ है डियर स्टूडेंट ये? तो आपको पता है जबलपुर में है। आपको लिखना है यहाँ पे धुआंधार जलप्रपात, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, गंगा की मुख्य धारा भागीरथी कहाँ से निकलती है? तो आपको लिखना है डियर स्टूडेंट यहाँ पे गंगोत्री। क्या लिखना है? गंगोत्री। और इसके बाद आपको लिखना है हिमानी, गंगोत्री हिमानी से निकलती है, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील। तो खारे पानी की सबसे बड़ी झील अभी अभी हमने आपको बताया कौन सी झील है डियर स्टूडेंट, तो आपको लिखना है यहाँ पे सांभर झील। क्या लिखना है? सांभर झील लिखना है। अगला है ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? तो तिब्बत में डियर स्टूडेंट सांगपो, क्या लिखना है आपको? सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इस तरह से आप अपना आंसर भी मैच कर सकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पे, सत्य और असत्य। क्या लिखा है? हिमालय की अधिकतर नदियां मौसमी नदियां होती हैं, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है असत्य है। अगला है गोदावरी बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ये क्या है? सही है। उनतीस सौ किलोमीटर लंबी सिंधु नदी विश्व की लंबी नदियों में से एक है, तो ये भी सही है। महानदी का उद्गम मध्य प्रदेश की उच्च भूमि से है, ठीक है, तो नहीं है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्नों पे। तो अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, पृथ्वी के धरातल का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका है, ये बात बिल्कुल सही है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल ब्रह्मगिरी, आपको पता है अमरकंटक है, जिस वजह से ये असत्य हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्नों पे। तो अगला प्रश्न आपका है डियर स्टूडेंट सही जोड़ी, ठीक है।
सिंधु नदी का उद्गम, तो सिंधु नदी का उद्गम जो है कहाँ से होता है? तो ये होता है डियर स्टूडेंट मानसरोवर झील के निकट से, ठीक है। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है आपका यमुना नदी, तो यमुना नदी का उद्गम कहाँ से है? तो आपको देखिए उद्गम नहीं बताना है तो आपको लिखना है इलाहाबाद में गंगा से मिल जाती है, क्योंकि इलाहाबाद में गंगा और यमुना का संगम है। सुंदरवन डेल्टा, ठीक है, तो सुंदरवन डेल्टा यहाँ पे आपको मैच करना है रॉयल बंगाल टाइगर। डल झील कहाँ स्थित है और इसके बाद महानदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो जो डल झील है डियर स्टूडेंट कश्मीर में स्थित है, और महानदी कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है आपके छत्तीसगढ़ से, ठीक है। तो इस तरह से आपका सही जोड़ी हो गया। इसके बाद चलते हैं एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर। क्या लिखा है? भारत की सबसे लंबी नदी, तो लंबी नदी की जब भी बात आएगी गंगा नदी आपको लिखना है। ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? तो ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है। क्या कहा जाता है स्टूडेंट? जमुना। पाकिस्तान में चिनाब से मिलने वाली नदी, तो आपको इसमें आंसर करना है झेलम नदी। कौन सी नदी? झेलम नदी। इसके बाद अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्या लिखा हुआ है? नागार्जुन सागर नदी परियोजना किस नदी पर है? तो इसमें आपको लिखना है कृष्णा नदी। क्या लिखना है डियर स्टूडेंट? कृष्णा नदी, ठीक है। अगला है राष्ट्रीय नदी संरक्षण का प्रारंभ कब हुआ? तो इसमें आपको लिखना है उन्नीस सौ पचासी, नाइनटीन एट्टी फाइव। किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो आप लोग को पता होगा गोदावरी। क्या लिखना है डियर स्टूडेंट? गोदावरी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। नदी अपने मार्ग के अंत में क्या निर्मित करती है? तो इसमें आपको लिखना है डेल्टा या एस्चुरी, ठीक है। ये आपके सामने लिखा है, आप देख सकते हैं क्या होगा, डेल्टा या एस्चुरी। इसके बाद चलते हैं अगले पार्ट में। देखिए अति लघु उत्तरीय भी एक नंबर पे आ सकता है, तो क्या क्या क्वेश्चन है इनको भी देख लीजिए। जल विभाजक का अर्थ क्या है? तो वह उच्च भूमि जो दो पड़ोसी अपवाह स्रोतों को एक दूसरे से अलग करती है जल विभाजक कहलाती है, ठीक है। भारत में सबसे विशाल नदी द्रोणी कौन सी है? तो आपको लिखना है गंगा द्रोणी। सिंधु एवं गंगा नदियाँ कहाँ से निकलती है? सिंधु नदी निकलती है मानसरोवर झील के निकट तिब्बत से, और गंगा नदी निकलती है भागीरथी गंगोत्री हिमालय से, ठीक है। इसके बाद गंगा की दो मुख्य धारा ये कहाँ पर एक दूसरे से मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं? तो गंगा की दो मुख्य धाराएं कौन-कौन सी हैं आपको लिखना है, भागीरथी और अलकनंदा, ये उत्तरांचल राज्य के देवप्रयाग नामक स्थान पर मिलती हैं, ठीक है। इसके बाद लंबी धारा होने के बावजूद तिब्बत के क्षेत्रों में ब्रह्मपुत्र में कम गाद क्यों है? तो आपको लिखना है तिब्बत एक शीत एवं शुष्क क्षेत्र है, यहाँ इस नदी में जल एवं गाद की मात्रा बहुत कम होती है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्नों पे। तो अगला प्रश्न आपके सामने है, आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट यहाँ पे।
देखिए अगला प्रश्न आपका है अपवाह तंत्र से आशय, ठीक है, और इसके बाद नदी अपहरण से क्या तात्पर्य है, ठीक है, इसको थोड़ा सा इसकी, हाँ क्या लिखा है, नदी अपहरण से क्या तात्पर्य है, इसको तैयार करना है। तो क्या हो जाएगा, जब एक नदी दूसरी नदी के जल क्षेत्र को अपने में मिला लेती है उसे क्या कहते हैं, नदी अपहरण कहते हैं। गंगा नदी की सहायक नदियाँ यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी, ठीक है, आपसे याद हो गई है। सिंधु नदी की पांच सहायक नदियाँ तो झेलम, चिनाव, रावी, ब्यास, सतलज, ये आपको याद करना है। इसके बाद नमामि देवी नर्मदे क्या है, तो नमामि देवी नर्मदे संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नाम की नर्मदा नदी के संरक्षण के लिए एक योजना तैयार की गई है जिसे क्या कहते हैं, नमामि देवी नर्मदे। इसके बाद ये परियोजना है क्या, तो आप देख सकते हैं ये आपके सामने लिखा हुआ है, 2022 में आपके एग्जाम में आया था, तो ठीक है, तो इस तरह से आपको देख लेना है। इसके बाद इस चैप्टर से लघु उत्तरीय क्वेश्चन आने वाले नहीं, दीर्घ उत्तरीय आने वाले नहीं, इनको आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब हम सीधा चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। तो आपका नेक्स्ट चैप्टर है अध्याय नौ, मतलब कि जलवायु। तो जलवायु से क्या-क्या प्रश्न आते हैं आपके एग्जाम में, तो डियर स्टूडेंट इस क्वेश्चन से दो ऑब्जेक्टिव प्रश्न आएंगे और साथ ही साथ एक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, मतलब कुल चार नंबर का आएगा। तो चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए स्थानों में से किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? ठीक है, तो आपको पता होगा क्या किस स्थान पे होती है डियर स्टूडेंट, तो इसमें आपको लिखना है चेरापूंजी। क्या लिखना है डियर स्टूडेंट, यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, देखिए चेरापूंजी तो विश्व में पूछा है तो मासिनराम हो जाएगा। ठीक है, मासिनराम पे आपको टिक करना है। इसके बाद ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को क्या कहते हैं, तो लू कहते हैं। ठीक है, चलते अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, भारत में मानसून का आगमन निम्नलिखित में से कब होता है? तो मई के प्रारंभ में, जुलाई के प्रारंभ में और अगस्त के प्रारंभ में। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट उत्तर हो जाएगा डियर स्टूडेंट वो हो जाएगा जून के प्रारंभ में। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में शीत ऋतु की विशेषता है? ठीक है, शीत ऋतु की आपसे विशेषता पूछा है तो आपको पता है ठंडा दिन होता है और ठंडी रातें भी होती है। किस राज्य में दक्षिणी पश्चिम मानसून से वर्षा बहुत कम होती है? किस राज्य में वर्षा बहुत कम होती है? तो आपको इसमें लिखना है डियर स्टूडेंट, दक्षिण पश्चिम के मानसून से पूछा है तो राजस्थान है ना, आपको पता है राजस्थान में सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं, रेगिस्तान, इसी वजह से। अगला प्रश्न है आप लोग के सामने, बताइए कि निम्नलिखित में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो सबसे कम वर्षा कहाँ होती है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पश्चिमी मरुस्थल पे। अधिक वर्षा वाले राज्य हैं, अधिक वर्षा कहाँ होती है, तो आप लोग को पता होगा डियर स्टूडेंट, मेघालय और असम। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न है आप लोग का, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। तो क्या लिखा है, भारत के कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा कब होती है? तो अक्टूबर नवंबर में होती है। भारत में दक्षिणी पश्चिमी मानसून का समय जून से सितंबर आपको लिखना है। भारत की वर्षा का वार्षिक औसत 105 सेंटीमीटर लिखना है, ठीक है। पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त और सौर की मात्रा इसमें आपको लिखना है अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है, ठीक है। ठीक, इसके बाद आपको अगला है वर्षा की अनिश्चितताएं तथा उसका असमान वितरण मानसून का एक विशिष्ट लक्षण है। ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म हवाओं को क्या कहते हैं? लू कहते हैं। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन है क्या है, देखिए सत्य असत्य बताना है। क्या लिखा है, भारतीय मानसून में होने वाली वर्षा अनिश्चित है, बिल्कुल सही बात है। शीत ऋतु दिसंबर से शुरू होता है, सत्य है। मानसूनी हवाओं का संबंध मौसम से है, ये भी सही है। बाढ़ या सुनामी अप्राकृतिक घटनाएं हैं, ठीक है, नहीं है, प्राकृतिक घटनाएं हैं, तो इसको असत्य कर देना है। वर्षा की मात्रा में सर्वाधिक परिवर्तनशीलता असम में पाई जाती है, असत्य है। लू शीतलहर में चलने वाली गर्म हवाएं हैं, तो ग्रीष्म में है, इस वजह से असत्य हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अधिक वर्षा वाला राज्य, तो अधिक वर्षा वाला राज्य क्या हो जाएगा आपका, असम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद शीतकाल में वर्षा कहाँ होती है, तो महावट में होती है। तुषारापात, इसमें आपको घ नंबर मिला देना है। मानसून की सबसे पहली वर्षा द्वीपों पर होती है। एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर, ठीक है, इनको भी देख लीजिए क्या लिखा है। किसी स्थान की दीर्घ अवधि की वायुमंडलीय दशा क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है, जलवायु कहलाती है। जहाँ गर्मी में अधिक गर्मी तथा सर्दी में अधिक सर्दी हो वह जलवायु कह, कहलाती है, तो महाद्वीपीय जलवायु। किन भागों में शीत ऋतु स्पष्ट नहीं होती, तो प्रायद्वीपीय भागों में। अगला प्रश्न है आप लोग के सामने, जम्मू कश्मीर में द्रास का न्यूनतम तापमान कितना होता है, तो ये होता है माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस। स्टैग्लेमाइट एवं स्टैलेक्टाइट गुफाओं के लिए कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है, तो मासिनराम। शीतलहर क्या है, जब ठंडी हवाएं तेज चलती है उसी को क्या बोलते हैं, शीतलहर चलती है, ठीक है। इसके बाद एक एक अंक का प्रश्न और दो दो अंक के प्रश्न आपके सामने ये रहे। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको पहला नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, जलवायु से क्या आशय है तो आपको तैयार कर लेना है। इसके बाद मौसम से क्या आशय है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद व्यापारिक पवनी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, आप इनको देख लीजिए और इनका स्क्रीनशॉट लेके तैयार कर लीजिए। वृष्टि छाया प्रदेश क्या है, इसको भी आपको याद करना है, ठीक है। तो क्या होता है, पर्वतीय वायु विमुख ढाल क्षेत्र जहां वर्षा नहीं हो पाती और वह क्षेत्र शुष्क रह जाता है, वृष्टि छाया प्रदेश कहलाता है। इसके बाद क्या लिखा है, वर्षा ऋतु में मानसून की प्रमुख शाखाएं कौन-कौन सी हैं, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना है। एक चीज़ करिएगा डियर स्टूडेंट, यदि अति लघु उत्तरीय प्रश्न है तो आपको हर एक क्वेश्चन याद होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आम्र वर्षा क्या है, किन राज्यों में होती है, तो ग्रीष्म ऋतु के अंत में कर्नाटक एवं केरल में प्रायः पूर्व मानसूनी वर्षा होती है, जिसके कारण आम जल्दी पक जाते हैं तथा प्रायः इसे आम्र वर्षा भी कहा जाता है। तो ये होता है आपका आम्र वर्षा। भारत के किस भाग में दैनिक तापमान अधिक होता है और क्यों होता है, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, क्या लिखा है, किन पवनों के कारण मालाबार तट पर वर्षा होती है, ये तैयार करना है। इसके बाद भारतीय उपमहाद्वीप में वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन क्यों होता है, इसको भी रेडी करना है, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह आपको रेडी करना है। क्या लिखा है, जुलाई माह में त्रिवेंद्रम की अपेक्षा मुंबई में अधिक वर्षा होती है क्यों, कारण बताइए, ठीक है। दिल्ली में वर्षा लगभग तीन महीने ही होती है क्यों, इसका भी कारण बताइए। तो आप देख सकते हैं सारे आंसर आपके सामने, इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। और लास्ट आपका है सम जलवायु किसे कहते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर से आपके मुख्यतः दो दो नंबर के प्रश्न आएंगे। लघु उत्तरीय भी आएगा तो छोटा आएगा, मतलब दो नंबर में आपको लिखना पड़ेगा। जैसे ये क्वेश्चन आपको 2023 में आया था, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, तो आपको कोई तीन कारण लिखने होंगे। इसके बाद क्या लिखा है, भारत में मानसून मानसूनी प्रकार की जलवायु क्यों है, इसको भी देख लीजिएगा। इसके बाद अगला है मानसून को परिभाषित कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानसून को परिभाषित कीजिए, ठीक है। इसके बाद आप बाकी क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं डियर स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जितने क्वेश्चन आने वाले हैं मैंने आपको बता दिया। विषम जलवायु, इसको भी आप देख लीजिएगा, सम जलवायु और विषम जलवायु क्या क्या होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये दोनों अध्याय कंप्लीट हुआ और आप इन सारे क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिए। इन क्वेश्चन को तैयार कर लेंगे तो डेफिनेटली आपके सात नंबर एग्जाम में आएंगे, ठीक है, इन दो इस वीडियो से केवल। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें।